गाइज अगर मैं आपसे पूछू, who is the founder of Tesla, तो आप Elon Musk ही बोलोगे, लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है, आपने Elon Musk इसलिए बोला क्योंकि Tesla company चाहती है कि आप उनका नाम लो, एक्शलि टेसला को मार्टिन इवर हर्ड और मार्क टावरिनिंग ने मिलकर स्टार्ट किया था, और Elon Musk को इस company की भनक तक नहीं थी, लेकिन जब टेसला थोड़ा famous होके जादा लोगों तक पहुँचा, तो काफी investors ने इस company में invest करना स्टार्ट कर दिया, और eventually उस वक्ट टेसल कंपनी के CEO को तक निकाल सकते हैं, और वहाँ जाते ही ना जाने किस वज़ा से, मस्क, मार्टिन और मार्क में जगड़े होने शुरू हो गए, और Elon Musk ने किसी तरह दोनों को कंपनी से निकलवा दिया, और 2008 तक टेसला लोगों को यही बताती रही कि मस्क ही इस company के रियर founder है, और इसी साल मार्टिन और मार्क ने टेसला के खिलाफ lawsuit साइन किया, और फाइनली 2009 में उस lawsuit की settlement हुई जिसमें इन तीनों को टेसला company का founders कहना पड़ा,